नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से 40 और 42 चेस्ट का Blouse Cutting एंड स्टिचिंग। तो देखिए, सबसे पहले हम कपड़ा लेंगे, वो एक मीटर लेंगे। तो हमने यहाँ पे कपड़ा लिया है, वो एक मीटर लिया है। इस तरीके से कपड़े को डबल करके रखेंगे। अब देखिए, यहाँ पे इसका जो अर्ज है वो इस तरीके से कर लेंगे, इससे आपको अच्छे से दिखाई दे। और कपड़े की डिज़ाइन है वो लंबाई में, तो हमें ब्लाउज भी लंबाई में ही निकालना पड़ेगा। इस तरीके से यहाँ पे हमने इसको डबल कर लिया है और बाकी जो कपड़ा है वो हमारा एक मीटर है। अब देखिए, यहाँ पे हम पहले लेंगे तुरपाई के लिए, सिलाई के लिए जो नीचे की साइड, तो दो इंच ले लेंगे। तो यहाँ पे हमें अपनी लंबाई रखनी है ब्लाउज की। तो यहाँ पे हम लंबाई रख रहे हैं वो तेरह इंच रख रहे हैं। आपकी जितनी भी लंबाई हो आप उसके हिसाब से ले लें। अब यहाँ पे हम डीप गला बनाएंगे तो शोल्डर लेंगे साढ़े पाँच इंच, आरूमल लेंगे वो लेंगे हम छः इंच। अब देखिए, जैसे हमारी चेस्ट है चालीस, तो चालीस का हम आधा करेंगे तो बीस आएगा, बीस का आधा करेंगे तो दस आएगा। तो ये डबल है ना, तो हमें यहाँ पे ऐसे इंची टेप को रखना है। जितनी भी हमारी चेस्ट है उसका हमें आधा करना है। ये चार भागों में बांट लिया हमने। तो यहाँ पे देखिए, हम इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे। जितनी भी चेस्ट है बयालीस या चालीस, आपको इसी तरीके से निशान लगाना है। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे डेढ़ इंच सिलाई के लिए। अगर आप चालीस इंच का बना रहे हैं तो इसी तरीके से लेना है, बयालीस इंच का बना रहे हैं तो इसी तरीके से लेना है। पहले आपको अपनी चेस्ट का निशान लगाना है, उसके बाद आधा इंच हमें ऐसे लेके आरूमल का निशान लगाना है। जो चौखूटा निशान लगाया उससे हमें आधा इंच की दूरी रखनी है। अब गले की चौड़ाई लेंगे हम यहाँ पे ढाई इंच। गले की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैं यहाँ पे दस इंच की लंबाई रख रही हूँ। अब पीछे का गला हम कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन शोल्डर हमारे साढ़े पाँच इंच के ही रहेंगे, ग्यारह इंच का भी रख सकते हैं। और पीछे की जो प्लेट है वो हम इस तरीके से शोल्डर पे निशान लगाएंगे तो ये प्लेट बीच में आएगी। यहाँ पे प्लेट की लंबाई रखेंगे, वो रखेंगे हम पाँच इंच। सबसे पहले हम पीछे का पल्लर कटिंग करेंगे।
अब देखिए कपड़े को देखते हुए हमें अपना निशान लगाना, क्योंकि ये कपड़ा है वो लंबाई में कटेगा, क्योंकि इसकी डिजाइन है वो लंबाई में है। तो इस तरीके से हमने जो कपड़ा आगे की साइड जो बचा हुआ था वहाँ पे हमें रखना है। तीरा हमारा यहाँ से आ जाएगा, तो हमें यहाँ तक कटिंग करना है तेरह इंच तक, जबकि इसकी लंबाई भी तेरह इंच है। तो हम इसमें ज़्यादा ज़्यादा बड़ा तीरा नहीं लगाएंगे, छोटा ही तीरा लगाएंगे। और चेस्ट के हिसाब से हमें तेरह इंच पे ही कटिंग करना है, क्योंकि इसकी जो चेस्ट है तो उसके हिसाब से हमने तेरह इंच पे निशान लगाया है तीरे का। क्योंकि जिसका ये ब्लाउज है वो लेडीज़ है, वो थोड़ी छोटी है तो उसे लंबे ब्लाउज पसंद नहीं है। बाकी हमने जो दो इंच लंबाई में ज़्यादा लिया है तो हम इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब देखिए पीछे के बराबर हमने चौड़ाई ली है। अब हमें क्या करना है, आधा इंच यहाँ पे आरूमल की कटिंग करना है, ध्यान से झोलना है। गले की चौड़ाई लेंगे ढाई इंच, गले की लंबाई लेंगे छः इंच। यहाँ पे निशान लगाएंगे तेरह इंच पे तीरे का, हमारा तीरा ऊपर की साइड ना जाए। एक इंच हमें ऊपर की साइड लेना है इस तरीके से। जहाँ पे हमारी गले की कटिंग है वहाँ पे हमें एक इंच लेना है। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे, तो हमारा फिटिंग का कपड़ा है दस इंच, चालीस इंच का ब्लाउज है तो दस इंच हमारा फिटिंग का कपड़ा है इस तरीके से। अब दस इंच का आधा करेंगे तो यहाँ पे प्लेट आएगी हमारी पाँच इंच पे, बीच में हमारी प्लेट आनी चाहिए, तो पाँच इंच पे हमारा ये निशान आ गया। अब टक्स का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे, चेस्ट के हिसाब से हमें टक्स का निशान लगाना है दस इंच पे। अब दो इंच की दूरी रखनी है हमें यहाँ पे, दो इंच की दूरी यहाँ पे, एक निशान यहाँ पे, ये हो गया। नीचे की साइड हमें गोलाई में कटिंग करना है, थोड़ा सा गोलाई में कैंची का कट लगा लेंगे प्लेटों पे, इससे क्या दोनों साइड बराबर निशान लग जाएंगे। आगे का पल्लर हो गया। अब हमें तीरे का कटिंग करना है, तो जो ये कपड़ा बचा हुआ है इसमें से हम तीरा निकाल लेंगे। यहाँ पे रखेंगे हम इस तरीके से, एक इंच कम ही तीरे की कटिंग करनी है, एक इंच छोटा।
अब देखिए नीचे की साइड हमारा ये तीरा आ जाएगा इस तरीके से। आगे का पल्ला पूरा हो गया। अब यहाँ पे कपड़ा बचा हुआ है, इसमें से बाजू निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे हमारे जो कपड़े की चौड़ाई है वो 18 इंच है और कपड़े की जो लंबाई है वो है 13 इंच। तो हमें 11 इंच की तैयार रखनी है बाजू। कपड़े को ऐसे करके डबल रखना है हमें और जहाँ पे खुली वाली साइड है यहाँ पे निशान लगाएंगे 4 इंच पे और इसके बाद ऊपर की साइड ऐसे लेके जाएंगे। आधा इंच यहाँ पे मोरी पे भी कटिंग करेंगे, आधा इंच हम यहाँ पे भी कटिंग कर लेंगे मोरी की। अब देखिए जो बीच का सेंटर है हम उस पर ऐसे निशान बनाएंगे और आधा आधा इंच हम आगे की साइड ऐसे कटिंग करना है। अगर आप चाहें तो कटिंग कर सकते हैं, अगर आप नहीं चाहें तो ना करें कटिंग, क्योंकि अगर आपने गलती से इसको पीछे की साइड जोड़ लिया तो पूरा ब्लाउज खराब हो जाएगा, खिंचा खिंचा सा हो जाएगा। मैं आपको हमेशा आगे का जो पल्लर होता है उसमें कटिंग करके आपको बताती हूँ ना, तो आप अगर नहीं करना चाहें तो ना करें। तो यहाँ पे हमारा पूरा ब्लाउज कटिंग हो गया है। अगर आपको इसकी स्टिचिंग देखनी है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप स्टिचिंग देख लें। स्टिचिंग ब्लाउज की सेम होती है, लेकिन कुछ टिप्सें होती हैं वो आपको सीखनी है कि कैसे प्लेटें डालनी है, कैसे इसकी फिटिंग करनी है। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को शेयर करें। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।